हेलो गाईज कैसे हैं आप लोग दोस्तों आपको पता होगा कि PUBG कुछ टाइम पहले बैन हुआ था शायद मैंने जले पे नमक सीड़क दिया ये बात कहके कि PUBG बैन हुआ था मेर को पता है PUBG का कापी लोग इंतजार कर रहे थे पबजी सोच रहे थे कि पबजी वापिस आएगा या पबजी कभी हो सकता है बैन हट जाए वो लेकिन ऐसा नहीं हुआ अप गोवर्मेंट ने उसको पर्मनेंटली बैन कर दिया था और अब हम उसका इंतजारी करते रह गए हैं लेकिन फिर भी कुछ लोग आज कल जुगाड करके तो खेलते हैं जिनको खेलना है वो तो कई ना कई से जुगाड करके खेली लेते हैं वह अपना काम चला रहे हैं लेकिन दोस्तों एक न्यूस सुनने में आई है कि पबजी निउस्टेट नाम से पबजी का अलग से एक वरजन जो है वो लांच हो गया है लेकिन इसका अभी ये पक्का नहीं है कि इंडिया में ये पक्का आएगा कि नहीं आएगा सारी बाते इस वीडियो में करने वाले हैं सब कुछ जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा तो आईए बिना किसी देरी के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तो जब हम बात करते हैं PUBG के बारे में तो ये हमारे दिल से जुड़ी हुई एक बात है कि PUBG हमारे मतलब मन में बस गई हमारे रम रम में बस गई मतलब कहना चाहें कि PUBG के बारे में मतलब लोग इतने दिवाने हैं PUBG के कि अगर आज भी लॉंच हो जाए इंडिया में तो आज भी millions of download हो जाएंगे बिल्कुल हो जाएंगे एकी दिन में क्योंकि बहुत सारे users थे बहुत सारे players थे gamers थे जो PUBG खेलते थे जिने PUBG बहुत ही अच्छा लगता था एक battleground game था आपको पता ही है मुझे उसके बारे में ज्यादा बताने के जुरुत नहीं है लेकिन एक नई बात यह उबर किया है कि PUBG new state के नाम से एक new game जो की launch हो चुका है globally launch हो चुका है इंडिया में आएगा की नहीं आएगा इसका कुछ पक्का नहीं है लेकिन यह जो game है यह बहुत ही अच्छा game है मतलब उन्होंने जो पहले वाला version था PUBG global या PUBG इंडिया जो भी हम कहना चाहें तो उसके मामले में अगर हम इसे comparison करें तो इसमें उन्होंने बहुत अच्छे graphics इसमें यूज किये गए हैं तो आप सोची सकते हैं कि हमें इसमें कितना मज़ा आएगा और अगर इसमें बात करें और भी tools वगएरा कि तो इसमें बहुत सारी हमें नए नए features भी देखने को मिलेंगे जैसे कि हम इसमें drone उडा सकते हैं और इसमें हमें हो Play Store पर इसके pre registration शुरू भी हो चुके हैं लेकिन अभी अगर हम जब Play Store पर जाते हैं और इससे सर्च करते हैं तो हम यह देखते हैं कि हम इसको install नहीं कर सकते जी यह भी तो दुख की बात है कि हम इससे देखतो रहे हैं Play Store पर बस इंस्टॉल नहीं कर पारे वही बात है कि वह हो है वो टूल्स वगएरा और भी ज्यादा अच्छे मिल रहे हैं और हो सकता है हमें इसमें बहुत ही अच्छा experience मिले और अगर यह इंडिया में आ गया तो उसे भी ज्यादा क्रेज होगा पहले वाले पपजी से भी इसका ज्यादा क्रेज होगा मैं यह दावे से कह सकता हूं क्योंकि मैंने इसका ट्रेलर देखा आप भी अगर देखोगे तो यह जो ट्रेलर आप देख सकते हैं तो यह जो ट्रेलर है इसमें आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे ग्राफिक्स आपको देखने को मिल रहे हैं कितने पढ़िया कितने realistic graphics हैं इसमें ग्राफिक्स आप देख सकते हैं ग्राफिक्स के ट्रेलर से मैं तद दिवाना होगा पब जी का जो कि मैं पब जी पहले खेलता था अब तो नहीं खेल पाते बाकि जो है वो तो जुगाड करके खेलते ही हैं लेकिन मैंने भी एक बार सोचा था क कि जुगाड करके खेलू लेकिन सोचा कि नहीं हमारी कोवर्मेंट के जो प्रोसीजर जो हमने बैन किया था पब जी को उसे हमें फोलो करना चाहिए और उसको सपोल्ट करना चाहिए तो इसलिए मैं सोचता हूं कि अभी अगर ये इंडिया में आता है तो मैं तो इंस्टोल नाम से या PUBG New State India जो भी जिस भी नाम से आता है बहुत ही अच्छा रहेगा एक इंडियन वर्जन आएगा तो बहुत मज़ा आएगा और जब भी आएगा इसको ट्राइ करेंगे और इसका गेम प्ले भी आपको मेरी इस चैनल पर देखने को मिल जाएगा तो आई होप आपक वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद वंदे मातरम एंड टेक केर